आज की यह वीडियो BA 5th semester के पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीति शास्त्र वाले छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से आप सभी की जो परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं वो मान लीजिए 75 नंबर का पेपर होने वाला आप सभी का, तो आज की इस वीडियो से आपकी परीक्षा में 40 से 50 नंबर के जो प्रश्न है वो सिर्फ और सिर्फ आज की इस वीडियो से आने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और महासंग्राम होने वाली है, रामबाण होने वाली है आप सभी के लिए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न एंड उसके उत्तर मैंने आप सभी के लिए तैयार किए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पूरी जानकारी आपने पढ़ ही लिया। आपका जो थर्ड, ठीक है, 3rd year है, तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका पंचम है, पंचम सेमेस्टर है, सब्जेक्ट राजनीति है और प्रथम प्रश्न पत्र यानी कि फर्स्ट पेपर है जिसका नाम है तुलनात्मक सरकार एवं राजनीति। इसमें जितने भी तुलनात्मक यानी कि सरकारों से संबंधित राजनीति संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं, यूके, यू एस ए, स्विट्जरलैंड और चाइना से संबंधित हैं, ठीक है। तो वीडियो को बने रहेंगे एंड तक, ठीक है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर वाले पॉइंट पे। तो सबसे पहले आज की इस वीडियो का प्रश्न है कि भैया तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन में आधुनिक उपागम के बारे में बताना है, ठीक है। और एक क्वेश्चन यहाँ पर मैं आ, आपको और ऐड करना चाहूँगा आप सभी के लिए, जो कि आपको तैयार कर लेना है कि तुलनात्मक राजनीति किसे कहते हैं, तुलनात्मक राजनीति की विशेषताएं, तुलनात्मक राजनीति के लाभ एंड हानि, यानी कि आपको ये प्रश्न जरूर से जरूर तैयार कर लेना। पहला, तुलनात्मक राजनीति किसे कहते हैं और उसकी विशेषताएं, और तुलनात्मक राजनीति की लाभ और हानि, ये प्लस पॉइंट वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले प्रश्न का उत्तर लिखेंगे कि आधुनिक उपागम आधु-, अधिक वैज्ञानिक एवं क्रमबद्ध हैं, यानी कि बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से इनको स्टेप बाय स्टेप डिवाइड किया गया है या फिर स्टेप बाय स्टेप बताया गया क्रमबद्ध तरीके से। आधुनिक उपागमों के प्रयोग से तुलनात्मक राजनीति के विषय क्षेत्र को क्रमबद्ध करने में सहायता मिलती है। इन उपागमों से विश्लेषण के तथ्यों के चयन का आधार तथा उसकी संगत का मापदंड मिलता है। और आपको कुछ हम यहाँ पर बता रहे हैं तुलनात्मक जो आधुनिक, ठीक है, तुलनात्मक जो आधुनिक उपागम है उनके बारे में, ठीक है। तो मेन क्वेश्चन ये है कि तुलनात्मक राजनीति के आधुनिक उपागम बताइए। तो चलिए नंबर एक पे है पहला कि राजनीतिक व्यवस्था विश्लेषण, ठीक है, विश्लेषण उपागम। दूसरा है संरचनात्मक यानी किसी चीज़ की संरचना, ठीक है, वाली, ठीक है, प्रकार्यात्मक उपागम, मार्क्सवादी उपागम, ठीक है, राजनीति विकास यानी राजनीति का विकास स्टेप बाय स्टेप। मान लीजिए कि मान लीजिए कि आपकी कोई का पार्टी उसमें 100 लोग थे, कल को 200 हो गए, 500 हो गए, धीरे धीरे बढ़ते हज़ार, 2000, लाख, 2 लाख हो गए, वो वाला प्रोसेस, ठीक है, विकास।
राजनीति का आधुनिकीकरण मतलब कि दिन प्रतिदिन उसमें अपग्रेडेशन, ठीक है, अपग्रेड हो, आधुनिक मतलब जिस हिसाब से हमारा रीति रिवाज जिस हिसाब से दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी हो रही, दिन प्रतिदिन लोग बदल रहे हैं, दिन प्रतिदिन टेक्नोलॉजी बढ़ रही, उस हिसाब से लेटेस्ट चीज़ें, ठीक है। अगला है कि राजनीतिक के जो कल्चर हैं वो चीज़ें, ठीक है। तो ये कुछ उपागम हैं आधुनिक, ठीक है, तुलनात्मक राजनीति के, जिसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है जो कि कई बार परीक्षा में रिपीटेड है कि चीन एक चीन एक ठीक है, देश दो शासन व्यवस्था, इसके बारे में बताइए, ठीक है। तो चीन में साम्यवादी चीन का मतलब चीन को साम्यवादी चीन कहा जाता है, ठीक है। वहाँ या फिर वह चौंतीस प्रांतों में विभक्त है, ध्यान से रख सुनेंगे, ठीक है। जो चीन चाइना देश है वो चौंतीस प्रांतों में विभक्त है, फिर भी वहाँ एकात्मक शासन है, ठीक। कौन सा शासन है? एकात्मक शासन है, ठीक है। हांगकांग जो एक देश था एक जुलाई उन्नीस सौ सत्तानबे से, ठीक है, सत्तानबे के पूर्व उस पर ब्रिटेन शासन था, ठीक है। ब्रिटिश शासन समाप्त के बाद वह चीन का भूभाग बना, ध्यान से सुनेंगे, बाद में वो चीन के अंतर्गत आ गया, ठीक है, चीन देश के। परंतु एक समझौते के अनुसार वह चीन का अंग होते हुए भी लोकतांत्रिक प्रक्रिया को अपनाए हुए है और ओलंपिक, एशियाड तथा अन्य खेलों में उसके खिलाड़ी हांगकांग देश के रूप में शामिल होते हैं कि भैया हम हांगकांग देश के हैं, ठीक है, ना कि हम चाइना, ठीक है। तो चीन में साम्यवादी व्यवस्था को अपनाया गया है। चीन में कौन सी सिस्टम है? वहाँ पर साम्यवादी व्यवस्था, इस बात को ध्यान रखेंगे। वहाँ लोकतंत्र नहीं है, ठीक है, वहाँ लोकतंत्र नहीं, वहाँ पर साम्यवादी व्यवस्था है। अतः चीन एक देश, चीन एक देश दो शासन व्यवस्थाओं पर चल रहा है, इस बात को ध्यान रखेंगे। चीन एक देश और दो शासन व्यवस्थाओं पर चलता है। ताइवान को भी चीन अपना अंग मानता है, लेकिन वही दूसरी व्यवस्था स्वतंत्र देश के रूप में कायम है। ताइवान इस समय चीन को कड़ी टक्कर दे रहा है, मतलब कि चाइना जो है ना, चीन देश, वो जो ताइवान देश इसको अपने में मिलाना चाह रहा है, लेकिन ताइवान कह रहा है भैया नहीं, हम अलग ही रहेंगे, इसलिए कह रहा है कि उसको कड़ी टक्कर दे रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, इसके बारे में परिचय, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, परीक्षा में फंसने की उम्मीद है। बहुल कार्यपालिका के बारे में बताइए भैया। तो स्विट्जरलैंड की कार्यपालिका शक्ति सात सदस्यों की एक समिति में निहित होती है, इसलिए इसे बहुल कार्यपालिका कहा जाता है। मतलब कि वहाँ पर एक से अधिक लोग, मतलब कि एक से अधिक जो हैं वो सदस्य हैं, ठीक है, की समितियां हैं, एक से अधिक सदस्यों की समितियां हैं, इसीलिए उसे बहुल कार्यपालिका कहा जाता है। फिर से सुन लीजिए, स्विट्जरलैंड की जो कार्यपालिका है वो कार्यपालिका शक्ति वो सात सदस्यों की एक समिति, ठीक है, समिति में निहित है, ठीक है, सात सदस्य है, ठीक है, सात सदस्य की जो समिति है उसमें निहित, इसलिए इसको बहुत, मतलब एक से ज़्यादा हो जाएंगे तो इसको बहुल कहा जाएगा, इसलिए बोला गया बहुल कार्यपालिका कहा जाता है, ठीक है। यहाँ कार्यपालिका को संघीय परिषद के नाम पे जाना जाता है, ध्यान से सुनेंगे, यहाँ जो कार्यपालिका है, ठीक है, इसको संघीय परिषद के नाम से, ठीक है, घोषणा की गई या फिर लोग इसके नाम पे जानते हैं। इसमें सात सदस्यों का होना संविधान द्वारा निर्धारित किया गया, मतलब इसमें कम से कम सात सदस्य होने ही होने चाहिए, ठीक है, ये वहाँ का सिस्टम है।
ठीक है, या विश्व की सभी वैधा, ठीक है, वैधानिक पद्धतियों में अनोखी, मतलब कि दुनिया भर में जो बहुत सारी जो पद्धतियाँ हैं, जो हमारे संविधान, जो कार्यपालिका है, ठीक है, उसमें ये अनोखा है, मतलब कि अलग ही है। क्या? जो स्विट्जरलैंड की कार्यपालिका, जो स्विट्जरलैंड की वैधानिक पद्धति है, ठीक है, ये सबसे अनोखी है सभी देशों से, ठीक है। पॉइंट कह रहा है कि यहाँ ना तो संसदात्मक है और ना अध्यक्षात्मक है, ठीक है, मतलब कि यहाँ ना तो संसदात्मक है और ना ही अध्यक्षात्मक, अपितु दोनों कार्यपालिकाओं का समावेश है, यानी कि दोनों चीज़ें, मतलब एक चीज़ नहीं कि एक एक अलग अलग, दोनों का समावेश मतलब कि कुछ और तैयार किया गया है, ठीक है, दोनों को मिला के वो चीज़ है यहाँ पर। कार्यपालिका के सात सदस्यों में से चार जर्मन, दो फ्रेंच और एक इटालियन भाषा का होता है, मतलब कि इसमें कई चीज़ें हैं, ध्यान से सुनेंगे, इसमें चार जर्मन और दो फ्रेंच और एक इटालियन भाषा का होता है, ठीक है, सदस्य, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि विश्व समुदाय की दृष्टि में स्विट्जरलैंड का राष्ट्रपति, उसके बारे में बताइए भैया। तो स्विट्जरलैंड की कार्यपालिका संघीय परिषद का अध्यक्ष ही देश का राष्ट्रपति होता है। ध्यान से सुन लीजिए, स्विट्जरलैंड की कार्यपालिका संघीय परिषद का अध्यक्ष ही वहाँ का राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट होता है। उसको कोई विशेष अधिकार नहीं दिया गया है, ध्यान से सुनेंगे, उसको कोई विशेष अधिकार नहीं दिया गया। संघीय परिषद के अध्यक्ष का कार्यकाल मात्र एक वर्ष होता है। ध्यान से सुनेंगे, संघीय परिषद के अध्यक्ष यानी कि एक तरीके से राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है वो मात्र एक वर्ष होता है, वहाँ लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए पुनः निर्वाचित नहीं हो सकता है। संघीय परिषद की बैठक इन्हीं की अध्यक्षता में होती है। तो इस बार इस तरह लिखेंगे स्विट्जरलैंड के जो राष्ट्रपति हैं उनके बारे में थोड़ा बेसिक परिचय कि कैसे क्या होता है, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि स्विट्जरलैंड में, ठीक है, लैंड फजेमा, ये इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया, अगला प्रश्न है कि भैया ध्यान से सुनेंगे कि साम्यवादी चीन की राजनीतिक व्यवस्था, ये पॉपुलर क्वेश्चन, इस पर जरूर फोकस करेंगे। तो साम्यवादी चीन में एक दलीय व्यवस्था है, ठीक है, और वह भी चीन के साम्यवादी दल है। संविधान के द्वारा दूसरे दलों के निर्माण पर प्रतिबंध लगाया गया है। साम्यवादी चीन एक दलीय और एक सदनात्मक व्यवस्था के सिद्धांत पर चल रहा है, ठीक है। तो वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था साम्यवादी टाइप की है, ठीक है, वहाँ पर एक दलीय व्यवस्था है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि तुलनात्मक राजनीति के परंपरागत उपागम, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। और अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि स्विट्जरलैंड की संघीय कार्यपालिका के बारे में बताइए, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है। तो स्विट्जरलैंड के जो कार्यपालिका है संघीय, ठीक है, परिषद, इससे जुड़े एक दो प्रश्न जरूर परीक्षा में फंसेंगे, हंड्रेड परसेंट तो जरूर तैयार करेंगे, क्वेश्चन भी है उत्तर भी है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। जनमत संग्रह ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक, ठीक है।
प्रत्यक्ष प्रजातंत्र पे जरूर फोकस करेंगे, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, ठीक है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र वह है जब जनता स्वयं शासन में भाग ले। ध्यान सुनेंगे, प्रत्यक्ष लोकतंत्र वह होता है जब जनता स्वयं शासन में भाग ले, लेकिन जनसंख्या की विशालता को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि ऐसा अब संभव नहीं है, इसलिए अब जनता अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन में भाग ले रही है। फिर भी स्विट्जरलैंड के कुछ कैंटनों में आज भी प्रत्यक्ष लोकतंत्र देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे प्रत्यक्ष प्रजातंत्र के बारे में, जो कि स्विट्जरलैंड के प्रत्यक्ष प्रजातंत्र के बारे में, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ओके, अब भैया प्रश्न आ गया कि अमेरिकी संविधान में अवरोध एवं संतुलन के बारे में, ठीक है। तो ये भी काफ़ी हेल्पफुल, काफ़ी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। समय के शॉर्टेज के कारण हम आपको ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकते, लेकिन बेसिक और बहुत ही साफ-साफ शब्दों में उत्तर हम आप सभी के लिए प्रस्तुत किए हैं, तो तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है कि भैया अमेरिका में न्यायाधीश की नियुक्ति, न्यायाधीश का मतलब आप लोग समझते हैं जज, ठीक है। तो अमेरिका में न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। यानी कि जो अमेरिका के जो, ठीक है, जज होते हैं उनकी जो नियुक्त है वो राष्ट्रपति करता है, ठीक है। लेकिन सीनेट द्वारा उसकी पुष्टि होने के बाद ही राष्ट्रपति द्वारा सभी नियुक्तियाँ वैध मानी जाएँगी, इस बात को ध्यान रखेंगे। सीनेट द्वारा उसकी पुष्टि होती है, उसके बाद राष्ट्रपति जब नियुक्त करेगा तो वही मान्य होगा, ठीक है। ये पॉइंट है, ध्यान रखेंगे, अति लघु उत्तर में फंसेगा प्रश्न, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अमेरिकी संविधान में न्यायिक पुनर्विलोचन के बारे में बताइए, ठीक है। तो इतना महत्वपूर्ण है, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया संघात्मक शासन के लक्षण बताइए। तो संघात्मक शासन के कुछ लक्षण है, जैसे कि पहला है कि लिखित एवं निर्मित संविधान होना चाहिए। दूसरा, संविधान की सर्वोच्चता होनी चाहिए, उत्तम होना चाहिए, ठीक है, मेन मुख्य होना चाहिए। संविधान द्वारा केंद्र और राज्य के मध्य स्पष्ट रूप से शक्ति का विभाजन करना चाहिए, मतलब कि राज्य के पास की जो शक्तियाँ होती वो अलग होनी चाहिए, केंद्र की जो शक्तियाँ होती वो अलग होनी चाहिए। एग्जाम्पल के लिए बोले तो जैसे कि उत्तर प्रदेश में, ठीक है, योगी सरकार है, तो योगी सरकार की कुछ पावर जो शक्तियाँ हैं वो अलग हैं, और वहीं पर मोदी जो कि केंद्र में बैठे हैं उनकी शक्तियाँ अलग हैं, ठीक है। तो इस प्रकार ये पॉइंट कह रहा है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि भैया केंद्र और राज्य की अलग-अलग सरकारें होनी चाहिए, ये आप सभी को मालूम है कि भैया होती ही है, ठीक है। ये होती संघात्मक शासन के कुल लक्षण, ठीक है। न्यायपालिका की निष्पक्षता, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे संघात्मक शासन के कुछ लक्षण। सीनेट के प्रति शिष्टाचार, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते, ठीक है। अगला है कि अमेरिका की राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्तियाँ, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन, तो जरूर फोकस करेंगे इस पर हम लोग, ठीक है। तो सबसे पहले आपको लिखना है कि अमेरिकी राष्ट्रपति को निम्न क्षेत्रों में कार्यपालिका शक्तियाँ प्राप्त है। पहला तो है कानून को लागू करना तथा व्यवस्था बनाए रखना, मतलब कि जो नियम कानून जो सिस्टम होता है उसको लागू करना राष्ट्रपति का काम होता है, और उसको मैनेजमेंट करना, ठीक है, उसकी व्यवस्था करना कि भाई कानून तो हमने लागू कर दिया है, उसकी व्यवस्था कैसे की जाए, कौन-कौन उसको मैनेज करेगा, ये भी कार्य राष्ट्रपति का होती है। प्रशासन का संचालन, यानी कि जो भी भाई ए, सिस्टम वहाँ के ए, भाई मंत्री होते हैं या फिर कोई पुलिस डिपार्टमेंट का, फिर किसी भी डिपार्टमेंट का हो, ठीक है, उसका संचालन करना, ये होता है राष्ट्रपति की कार्यपालिका की शक्तियाँ, ठीक है। नियुक्त एवं पदच्युत की शक्तियाँ, मतलब किसी भी इंसान को किसी भी पद के लिए वो नियुक्त भी कर सकता है और उसको उस पद से उस हटा भी सकता है, ठीक है, तो ये भी पावर है, ठीक है। मान लीजिए कि किसी को उसने मान लिया शिक्षा मंत्री बना दिया, ठीक है, किसी को गृह मंत्री, ठीक है, गृह मंत्री बना दिया, किसी को लेखपाल बना दिया, ठीक है, ठीक है, और किसी को मान लीजिए कि मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री या फिर कोई भी पोस्ट कोई भी दे दिया, ठीक है, तो उसकी नियुक्ति भी कर सकता है, ठीक है, और उसकी जो है मतलब कि जो नियुक्ति तो कर सकता है, उसके साथ साथ उसको रिटायर भी कर सकता है, मतलब कि उसको उस पद से वंचित भी कर सकता है, ठीक है, हटा भी सकता है। क्षमादान की शक्तियाँ, ठीक है, परराष्ट्र संबंधों का संचालन, विदेशों में अमेरिकी नागरिक का संरक्षण, सशस्त्र बलों पर प्रधान प्रधान सेनापति, मतलब कि वहाँ पर जो मतलब कि जो शस्त्र अस्त्र हैं या फिर कोई परमाणु बम है कोई, ठीक है, यानी कि कुल मिला के शस्त्र बल, ठीक है, तो शस्त्र बल में यही आ जाएगा गोला बारूद, ठीक है, और बड़ी बड़ी जो मशीनें होती हैं जिनसे फायर किया जाता है, ठीक है, ये सब का एक प्रधान होता है, उसको सेनापति बोला जाता है, ठीक है, तो ये भी उसी के अंतर्गत आता है, राष्ट्रपति की जो कार्यपालिका शक्तियाँ होती है उसी के अंतर्गत ये भी आता है, ठीक है। तो ये कुछ शक्तियाँ हैं जिनके हिसाब से पूरा मैनेजमेंट चलता है, जिसको आपको ध्यान रखना है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और अगला भी बहुत ही पॉपुलर टॉप लेवल का क्वेश्चन कि अमेरिका संविधान की चार प्रमुख विशेषताएँ, यानी कि वहाँ का जो संविधान है अमेरिका देश का, उसकी क्या प्रमुख विशेषताएं हैं, चार वो बताना है। तो पहली विशेषता यह है कि वहाँ पर निर्मित और लिखित संविधान है और साथ साथ में संक्षिप्त है, बहुत ही कम शब्दों में, ठीक है। दूसरा कि संघात्मक एवं अध्यात्मक शासन है, ये दूसरी ठीक है विशेषता है। और तीसरी है कि कठोर संविधान एवं न्यायपालिका की सर्वोच्चता, यानी कि वहाँ का जो संविधान है बहुत ही स्ट्रोंग है, ठीक है, वहाँ के नियम कानून बहुत ही स्ट्रोंग है और न्यायपालिका की जो है वो सभी लोग मानते हैं, ठीक है, सर्वोच्च पे यानी कि ऊंचे पे सबसे रखा गया है, ठीक है, हाई लेवल पे, ठीक है, जो मेन है मुख्य। अगला कि शक्ति पृथक्करण एवं अवरोध का संतुलन, ठीक है, शक्ति पृथक्करण एवं अवरोध तथा संतुलन का सिद्धांत, ये चार प्रमुख विशेषताएं जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। न्यायिक सक्रियता ये इतना महत्वपूर्ण है, चाहे पढ़ सकते हैं, अदरवाइज आपकी इच्छा तो इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अमेरिका के उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ लेंगे, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों पॉपुलर क्वेश्चन है। अमेरिका दल प्रणाली की विशेषताएं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर लेंगे। ज़्यादा समय नहीं, इसलिए हम आपको ज़्यादा समय नहीं दे पा रहे, ठीक है। लेकिन हमने सोचा कि आपका एग्जाम है तो आप सभी के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर प्रस्तुत कर दिए जाएँ ताकि आपको हेल्प मिल जाए आपके एग्जाम में, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है तो इस बार भी आएगा। एकात्मक शासन किसे कहते हैं, वह एकात्मक शासन की विशेषताएं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संसदीय साधन, संसदीय शासन ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको भी तैयार करके जाना। अमेरिका की अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी कर सकते हैं, ठीक है। अमेरिका या फिर अमेरिकी संविधान में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया के बारे में बताना है। ये बहुत ही हार्ड लेवल का गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि फंसेगा ही फंसेगा, जरूर तैयार करके जाएंगे आप सभी, ठीक है। ब्रिटिश संसद के गठन के बारे में ये भी आप लोगों के लिए हाई लेवल का क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ब्रिटिश में दलीय व्यवस्था क्या है भैया, उसके बारे में आपको बताना है। तो ठीक है, ब्रिटेन में ना, ब्रिटेन में द्विदलीय व्यवस्था, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी ये। ब्रिटेन में राजा के स्थिति के बारे में बताना, क्योंकि वहाँ पर राजा होता है, ठीक है, ब्रिटेन में, ठीक है, जैसे यहाँ पर राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है, उसी तरह संसदीय शासन, ठीक है, संसदीय शासन व्यवस्था की विशेषताएं बताना, ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, ब्रिटेन देश से संबंधित एक क्वेश्चन है, ओके। राजा राज्य करता है, शासन नहीं, स्पष्ट कीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, मैंने देखा कई बार आया। और ये वाला जो क्राउन राजमुकुट से आप क्या समझते हैं, ये अति लघु उत्तर में हमेशा आता है, ठीक है, ये प्रश्न, इसको जरूर फोकस करेंगे, ओके, ठीक है। उदारवादी लोकतंत्र, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तुलनात्मक राजनीति और तुलनात्मक सरकार में अंतर बहुत ही पॉपुलर का क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में आया ही आया है, तो इस बार भी आएगा, गारंटी है, गारंटी है, ठीक है। ब्रिटिश संविधान की कुछ प्रमुख विशेषताएं, ये भी हाई लेवल का, टॉप लेवल का कॉमन क्वेश्चन है आप सभी के एग्जाम के लिए, तो इसको भी आपको जरूर तैयार कर लेना है, ठीक है। इसी तरह आपको ब्रिटिश संविधान का अस्तित्व, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, बाकी जो मैंने आपको बताई इनको आपको जरूर फोकस करना है, ठीक है। एग्जाम में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अगर पचहत्तर नंबर का पेपर होता तो करीब करीब चालीस से पचास नंबर आपको इसी वीडियो से कंफर्म हो जाएंगे। बाकी आप लोग तैयार कर लीजिएगा, पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सअप दोनों पे मिल जाएगी। जय हिंद।